आगर की जला स्पताल से गर्वती महिला को उसके पेट में पल रहे बच्चे की पल्स कम चल भी है जिसके चलते बच्चे को और बच्चे की माँ को जान का खत्रा है बता कर उजेन के हॉस्पिटल में रेफर की गई महिला की डिलेवरी आगर से 55 किलोमीटर दूर हाइवे पर आगर जला स्पताल में एक बार फिर डॉक्टर की बड़ी लापरवाही सामने आई है जहां पर बड़ोत के हॉस्पिटल से गर्वती महिला को जला स्पताले रेफर कर दिया जहां वार्ड इंचार्ज डॉक्टर रोहत चौधरी के द्वारा डिलिवरी महिला की ना तो कोई सोनोग्राफिक कराए गए और ना ही बच्चे की पल्स चेक की गए उसके बाद भी डिलिवरी वार्ड इंचार्ज डॉक्टर रोहत चौधरी के द्वारा डिलिवरी महिला को सीरियस बताकर उज्जेन के च्ट्रक हॉस्पिटल में रेफर कर दिया गया जो डिलिवरी महिला की डिलिवरी आगर से 55 किलो मीचार खाईवे पर हो गई ऐसे में महिला के साथ कोई बड़ी घटना घटत हो सकती थी लेकिन डॉक्टरों के द्वारा भी जबाबदारी से दूर होकर महिलार उसके बच्चे को सीरियस बताकर उज्जेन हॉस्पिटल रेफर कर दिया यह पहल जो कि साले से डॉक्टर अपनी जबाबदारी ने भाते हुए दिखाई देंगे जो शासन से लाखों रुपी की तनखा तो ले रहे हैं लेकिन शासन के द्वारा असाय गरी मजदू लोगों को मिल रही से विधा से वंचत करते हुए नजर आते हुए डिलेवरी कि पिए ते पर पोड़त में दिन बर रहे तो हुवी निए अगर पेत्दिया के Anime आगर अगर पेत्दिया के आगर वी गए तहांपर इलाज हुआ था पर इलाज़ास कुछपी रिक आस हुआ का पर इंघ आगर अपने पूछाओ कर देलेवरी होगा कि नवकर क्या कहा था क्या बोला था बच्चा का दड़कन नहीं है विद्धा कर दो थो हमारे हम करीब आत्मी है काल लेकर जाएगी चोटा चोटा बच्चा बच्ची है काम कुमेंगी फरेंगी हम काकी भी नहीं है तो नहीं नहीं कर दो यह राज भाइब कर दोनों का जान जाएगा इस तो यह लगए क्या अपती यह मेरे साली है तो यह ट्रेटमेंट में गड़ा है।